मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar, पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और इस चैनल के माध्यम से मैं ये प्रयास कर रहा हूँ किसानों तक सही जानकारी पहुँचे ताकि उसका लाभ वो अपनी खेती में ले सकें और जानकारी प्रमाणिक हो और वैज्ञानिक हो, तथ्य हो और उस पर कुछ रिसर्च हुई हो। तो ये मेरा प्रयास है कि जो अनुसंधान कार्य हैं और जो सही काम खेती के हैं वो किसानों तक पहुँच जाएं। कौन सी चीज़ हमें यूज़ करनी है, कौन सी नहीं करनी, कब करनी है, कौन से हमें इनपुट देना है, ये जानकारी अगर हमको होती है तो हम फसल से अच्छा उत्पादन ले सकते हैं और अननेसेसरी के जो हम खर्चे होते हैं हमारी खेती में उसको हम बचा सकते हैं। आज जो मैं चर्चा करना चाहता हूँ वो यह है कि बहुत सारे किसानों की ये समस्या आ रही है कि इस साल जो उन्होंने गेहूं बोया है उसमें बालियां बहुत जल्दी आने लगी हैं, तो इसका क्या कारण है और क्या ऐसी, क्यों ऐसी समस्या हो रही है उसके खेत में। और आज मैं इस पे भी ये चर्चा करूंगा कि अगर ऐसी समस्या हो गई है तो हम क्या बचाव के उपाय कर सकते हैं या हम क्या ऐसी कोशिश करें कि हमारा नुकसान कम हो। देखिए, गेहूं की जो फसल है वो हमारे देश में सर्दियों में बोई जाती है और सर्दी के शुरू होने में बोते हैं। ये टेम्परेट क्रॉप है, इसे कम तापमान चाहिए होता है। तो अलग-अलग क्षेत्रों में जो हमारे उत्तर भारत के क्षेत्र हैं उसमें ये बोई जाती है और दक्षिण राज्यों में इसको नहीं बोया जाता है क्योंकि तापमान वहाँ ज़्यादा रहता है। तो तापमान इसके लिए बहुत क्रूशियल फैक्टर है, टेम्परेचर। और इसकी बुआई के समय जो तापमान होना चाहिए वो 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। तो जब ये तापमान मिलता है 20 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड, तब इसका जो जर्मिनेशन है, जो इसकी पौधों की बढ़वार बहुत अच्छी होती है। और हमारे देश में चूंकि अलग-अलग क्षेत्रों में ये तापमान अलग-अलग समय पे आता है, कभी नवंबर में, कभी दिसंबर में, लेकिन हम एक पूरे रिसर्च करके एक अलग-अलग क्षेत्र के लिए कि उत्तर प्रदेश में, बिहार में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, तराई क्षेत्रों में, पंजाब में, हरियाणा में, सब में रिसर्च करके हम ये पता लगा लेते हैं और ये कई सालों के अनुसंधान कार्य होते हैं कि ये तापमान हमारे क्षेत्र में कब पहुंचेगा। तो सामान्यतः ये जो है मध्य नवंबर में तापमान ऐसा मिलने लगता है जब ठंड पड़नी शुरू होती है। तो नवंबर का ये जो महीना होता है वो शुरू से पहले सप्ताह से शुरू हो जाता है और पहाड़ों में थोड़ा जल्दी ये शुरू हो जाता है, लेकिन मैदानी क्षेत्रों में ये मान के चलते हैं कि जो नवंबर का प्रथम पखवाड़ा खत्म होने के बाद ये समय शुरू हो जाता है। तो जहां ठंड जल्दी पड़ेगी वहां समय पहले आ जाएगा, जहां ठंड थोड़ा देर से आएगी तो वहां ये देर से पहुंचेगा। जैसे पूर्वी उत्तर प्रदेश की हम बात करें या बिहार में करें तो ये थोड़ा सा तापमान पहुंचने में समय लगता है, जबकि हम ऊपर की बात कर लें, मतलब उत्तराखंड के तराई क्षेत्रों की बात करें तो ये तापमान जल्दी आ जाएगा। लेकिन जो मध्य नवंबर का समय है, हम 15 नवंबर मान लें या मध्य नवंबर, का जो समय है उस समय ये तापमान लगभग सभी क्षेत्रों में आ जाता है और इसी समय हमें इसकी बुआई करनी चाहिए। लेकिन होता क्या है, कभी-कभी नवंबर के पहले सप्ताह में या अक्टूबर के आखिरी सप्ताह में बारिश हो जाती है और खेत में अच्छा मॉइस्चर होता है, तो किसान भाई ये सोचते हैं कि खेत को पानी मिल गया है, हम खेत जल्दी से तैयार कर लें और गेहूँ को हम बो दें, तो उस कारण से वो जल्दी बुआई कर देते हैं। कभी-कभी ये भी होता है कि हम चाहते हैं कि हम अगेती फसल ले लें गेहूँ की, मतलब गेहूँ को जल्दी बो दें और फिर हम उसको जल्दी काट लें, बाद में कोई गेहूँ के बाद कोई फसल ले लें या चारा ले लें, तो उस के लिए वो जल्दी बुआई कर देते हैं। तो अगर हमने गेहूँ की बुआई जल्दी कर दी और तापमान अभी 20 से 22 नहीं है, मान लीजिए 25 चल रहा है या 26 चल रहा है, तापमान थोड़ा ज्यादा चल रहा है, तो उस समय गेहूँ उग तो जाएगा, उसका जर्मिनेशन हो जाएगा, उसमें पत्तियाँ भी आएगी, बढ़वारी भी होगी, लेकिन चूँकि अब तापमान धीरे-धीरे कम होगा, नवंबर के बाद दिसंबर जनवरी धीरे-धीरे तापमान जब कम होना शुरू होगा, उस समय ये तापमान घट के कहाँ जाएगा, सत्रह डिग्री सेंटीग्रेड, अट्ठारह सेंटीग्रेड पे आ जाएगा औसत तापमान जो इसका हम मानते हैं। उस समय ये जो अवस्था होती है तापमान की, ये टिलरिंग जो उसके कल्ले और फुटाव के लिए बहुत अच्छी होती है। जब तापमान 20 से कम आने लगेगा तो उसका फुटाव बहुत अच्छा होगा और ये तापमान जब कम तापमान लंबे समय तक बना रहता है तो पौधे की बढ़वार बहुत अच्छी होती है। किसी भी पौधे के लिए जो बढ़वार की अवस्था होती है, चाहे तीन पत्ती की अवस्था, चार पत्ती की अवस्था, टिल्लर निकलना, फुटाव निकलना, उसमें फुटाव होना, अब पौधे की लंबाई बढ़ना, फिर उसके ऊपर ईयर हेड आना, फूल आना, दाना भरना, ये सारी जो प्रक्रियाएँ होती हैं, इसलिए इसके पीछे तापमान का एक बहुत बड़ा रोल होता है। पौधा क्या करता है, तापमान को लेता रहता है, धीरे-धीरे अपने तापमान को इकट्ठा करता रहता है और जब वो, इसको हम हीट यूनिट बोलते हैं साइंटिफिक लैंग्वेज में, साइंस की लैंग्वेज हम कहें तो इसे हम बोलते हैं हीट यूनिट, अपने अंदर हीट यूनिट एक्युमुलेट करता रहता है और जब वो एक निश्चित हीट यूनिट पहुँच जाती है तब वो उसकी अवस्था बदलती है। अगर वो हीट यूनिट नहीं पहुंचेगी तो उसकी अवस्था नहीं बदलेगी, जिसको हम डेवलपमेंट कहते हैं। इसको जीडीडी भी कहते हैं, ग्रोइंग डिग्री डेज कहते हैं। अगर हम बहुत साइंस की बात करें, बहुत इसकी कैलकुलेशन की बात करें तो जीडीडी ग्रोइंग डिग्री डेज इसका कॉन्सेप्ट होता है जो हीट यूनिट से बनता है। तो मैं ये तो डिस्कस नहीं करूँगा जीडीडी क्या होता है, एक साइंस की बात हो जाएगी, लेकिन अभी आप ये समझिए ग्रोइंग डिग्री डेज जो हीट यूनिट होती है वो अपने अंदर पौधे इकट्ठा करता रहता है। जब वो हीट यूनिट इकट्ठी हो जाती है तो चार पत्ती बनती है, और इकट्ठी हो जाती है तो छह पत्ती बनती है, और हो जाती है तो आठ पत्ती, इस तरह से और ज्यादा इकट्ठी होती है तो उसमें बालियाँ आती हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा किसी भी, ना केवल पौधों में बल्कि सभी जीवों में इस तरह की प्रक्रियाएँ होती हैं। जीडीडी हीट यूनिट एक्युमुलेट होती है तभी उसकी अवस्था चेंज होती है। तो इसका मतलब पौधे की जो अवस्था बदलती है वो उसमें हीट यूनिट जब एक्युमुलेट होती है तब बदलती है। अब अगर हमने थोड़ा सा गेहूँ जल्दी बो दिया तो क्या है, तापमान धीरे धीरे कम होगा तो हीट तो पौधे को मिलती जा रही है और वो अपने अंदर एक्युमुलेट करता जा रहा है, तो वो उसमें क्या होगा, हीट मिलेगी तो वो उसमें कल्ले भी निकलेंगे, थोड़ी लंबाई बढ़ेगी, और उसके बाद क्या होगा, जब हीट यूनिट पूरी हो जाएगी, जो बालियाँ निकलने के लिए चाहिए तो बालियाँ निकल आएँगी। तो इसका मतलब यह है कि अगर हमने थोड़ी अर्ली बुआई कर दी है, समय से पहले कर दी है, या बुआई तो समय से की लेकिन तापमान कम नहीं हो पाया, क्योंकि हमारे जो क्लाइमेट में वातावरण बहुत तरह के चेंजेस होते हैं, कोहरा नहीं आ पाया हो, ठंड नहीं पड़ पाई हो, तो तापमान उतना कम नहीं हुआ, तापमान थोड़ा सा ज्यादा बना रहा हो, तो पौधा तो वो हीट यूनिट लेते जा रहा है, गेहूँ की फसल तो वो हीट यूनिट लेती जा रही है, और जैसी वो हीट यूनिट पूरी होगी बालियाँ निकलनी शुरू हो जाएँगी। तो ऐसी स्थिति में बालियाँ निकल आती हैं। तो ये दो स्थिति महत्वपूर्ण है या दो कारण हो सकते हैं। एक तो या तो आपने जल्दी बुआई कर दी हो, समय से पहले कर दी हो, या बुआई करने के बाद तापमान में अपेक्षित कमी ना आई हो, जितनी आनी चाहिए उतनी ना आई हो, तो इस कारण से बालियाँ जल्दी निकल आती हैं। तो कभी-कभी बारिश हो गई तो बारिश के साथ हमने गेहूँ बो दिया तो ये समस्या आ जाती है। तो अब इस समस्या से कैसे बचें? बालियाँ तो निकल आई, पौधा छोटा ही है। अब देखिए बालियों में जो बनता है दाना बनता है, और दाने को जो पदार्थ मिलते हैं, पोषक पदार्थ मिलते हैं, जो भी सूक्ष्म पदार्थ है वो पत्तियों से मिलते हैं। अब पौधा क्या रह जाएगा? छोटा रह जाएगा। तो छोटे पौधे में ही बालियाँ निकल आएँगी। पत्तियाँ छोटी हैं तो वो दानों में उतना साइज नहीं आ पाएगा, दाने छोटे रह जाएँगे, बालियाँ छोटी रहेंगी, निश्चित रूप से उपज भी कम हो जाएगी। तो देखिए जो दानों की उपज निर्भर करती है वो कितनी अच्छी पत्तियाँ बनी है, पौधे की कितनी अच्छी लंबाई है, इस पर निर्भर करता है। क्योंकि जो दानों में जो पोषक पदार्थ जाता है वो पत्तियों से या तनों से होके जाता है। तो पत्तियाँ जितना फोटोसिंथेसिस बनाती हैं, जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया करके बनाती है, वही दानों को ट्रांसफर हो जाता है। तो पत्तियाँ छोटी हैं, पौधा छोटा है, तो निश्चित रूप से दाना भी क्या होगा, छोटा होगा। अब यहाँ बालियाँ जल्दी निकलाई हैं तो अब तो दाना छोटा रहेगा, पौधे भी छोटे रहेंगे, उपज में तो कमी अब आ जाएगी। अब ज्यादा कमी ना आ पाए इसके लिए हम क्या ऐसा उपाय करें? क्लाइमेट के ऊपर तो हमारा कंट्रोल नहीं है, टेम्परेचर कम नहीं हो पाया उसके लिए अब हम कुछ नहीं कर सकते, या हमने पहले बुआई कर दी थी, जल्दी बुआई कर दी थी तो वो हमसे गलती हुई, लेकिन अब हम क्या कर सकते हैं कि बाली निकल रही है, अब हम क्या करें? देखिए अब बाली निकल रही है, तापमान कम होगा तो बाली जो अब धीरे धीरे आगे बढ़ेगी। अब हम ये कोशिश कर सकते हैं पत्तियों में जो भी सूक्ष्म पदार्थ बना है सारा का सारा किसमें चला जाए, दानों में चला जाए। तो ऐसी स्थिति में ध्यान रखिए, नंबर एक, तो हमारे खेत में एक तो नमी की कमी ना हो, क्योंकि नमी की कमी होगी तो जो पत्तियों से जो पोषक पदार्थ जाएँगे, इसको आप ऐसे समझें कि ये पौधा है और ये पत्तियाँ निकली, पत्तियाँ हैं ये इस तरह की, और ये ऊपर बाली है यहाँ पे, एक छोटा चित्र बना के दिखा रहा हूँ। तो इसमें जो सूक्ष्म पदार्थ है वो यहाँ से निकल के इस बाली में जाएँगे, इस पत्ती के यहाँ से जाएँगे, ये पत्ती है तो इस पत्ती के यहाँ से जाएँगे, तो ये सारे सूक्ष्म पदार्थ ऊपर को चलेंगे, तब ये इसमें दाने भरेंगे। तो अब हम कोशिश ये करें कि हमारे खेत में एक तो नमी ना तो बहुत ज्यादा हो जाए ना बहुत कम हो जाए। अगर नमी बहुत ज्यादा हो गई तो पौधे पीले पड़ने लगेंगे, और कम हो गई तो पत्तियाँ सूखने लगेंगी, तो दोनों ही हमारा नुकसान हो जाएगा। तो नमी को बराबर बना के रखें, नंबर एक। नंबर दो, किस किस तरह से ये पोषक पदार्थ इस बालियों में पहुँचे, ज्यादा से ज्यादा पहुँचे, इस पर हमें फोकस करना है। तो यहाँ फसल में हमारे किसी प्रकार की न्यूट्रिएंट की कमी नहीं होनी चाहिए, खासतौर से नाइट्रोजन कमी नहीं होनी चाहिए। लेकिन नाइट्रोजन आपको बहुत ज्यादा भी नहीं डालनी है, बहुत ज्यादा डालेंगे तो भी नुकसान है।
और जब बालियाँ निकल आती हैं तो उसके बाद जो जड़ें होती हैं वो अपना काम करना मतलब पोषक तत्व लेना बहुत कम कर देती है। तो ऐसी स्थिति में अगर आप खाद डाल भी देते हैं तो जड़ें उसको ले नहीं पाएँगी। तो ये जो गेहूँ वाली फ़सल होती है, इस तरह की जो फ़सलें होती हैं, इनमें एक बार जब फूल आ जाता है मतलब ऊपर की स्पाइक निकल आती है तो इन जो न्यूट्रिएंट का जो अवशोषण है, जो पोषक पदार्थ लेती है जड़ें, वो कम लेती हैं। तो अगर हम ऐसी उस स्थिति में ज़मीन पर डाल भी देंगे तो जड़ें उसको ले नहीं पाएँगी उतना। तो इससे अच्छा हम ये क्या किया, फोलियर स्प्रे कर दें, छिड़काव कर दें, यूरिया का छिड़काव कर दें। अगर सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी आ रही है तो सूक्ष्म पोषक तत्वों का छिड़काव करें। लेकिन आप किसी ऐसे किसी ग्रोथ हार्मोन का किसी का छिड़काव ना करें। अब कोई हार्मोन, कोई एंजाइम उतना अच्छा काम नहीं करेगा, हो सकता है डिफॉर्म हो जाए, कुछ परेशानी आ सकती है। अब हमको दो चीजों पर ध्यान रखना है, नमी अच्छी बनी रहे, पोषक पदार्थ इसमें बने रहे, उसके लिए हम पर्णीय छिड़काव करें। हो सकता है जिंक की कमी आ रही है तो जिंक का छिड़काव कर दें, आयरन की कमी आ रही है तो फेरस सल्फेट का छिड़काव करें। लेकिन आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि फसल में किस तरह का आ, कमी आ रही है। तीसरा हमें ध्यान रखना है कि कोई बीमारी अगर इस समय आ गई तो जो थोड़ी बहुत हमें यील्ड मिलनी थी वो भी चली जाएगी। अगर रस्ट आ गया तो फिर हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो आप बीमारियों पर बिल्कुल ध्यान रखें। अगर कोई बीमारी आती है, रस्ट वगैरह आती है, तुरंत आप उसका कंट्रोल करें। तो अपने खेत को आप विजिलेंट देखते रहें, ऑब्जर्वेशन करते रहें कि कोई ना नमी की कमी हो, ना उस समय पौधे की पोषक तत्वों की कमी हो और कोई बीमारी ना आए और कोई कीड़ा ना लगे। हालाँकि कीड़ा लगने की संभावना कम रहती है और रोग लगने की संभावना ज्यादा रहती है गेहूँ में। तो आप ध्यान रखें कि रस्ट आदि जो इस तरह के रोग हैं जो ज्यादा नुकसान कर सकते हो ना हो। तो अब यील्ड तो कम हो जाएगी लेकिन और भी कम ना हो, बहुत ज्यादा नुकसान ना हो, इसके लिए आप ये जो मैंने आपको बातें बताई इसका ध्यान रखें और अननेसेसरी कोई भी एक्टिविटी ना करें जिससे पौधे को कुछ नुकसान हो, क्योंकि अब बालियाँ निकल गई, कोई ग्रोथ हार्मोन, एंजाइम इस तरह की कोई भी अब एक्टिविटी पौधे को कोई सहायता नहीं पहुंचाएगी। तो आप इस बात का ध्यान रखेंगे और अगले वर्ष में इस बात का ध्यान रखें, जब तापमान अनुकूल हो, जब आप क्षेत्र के लिए संस्तुत किया गया हो जो समय, तभी बोएँ, उससे पहले ना बोएँ। अगर आप जल्दी बो देते हैं तो नुकसान होता है। तो आप सही वैरायटी का चुनाव करें, अगैती है, पछेती है, कौन सी है जो आपके लिए संस्तुत है जिस समय के लिए। अगर आप टाइमली सोन कर रहे हैं तो टाइमली सोन वैरायटी लीजिए। अगर आप लेट सोइंग हो गई तो लेट सोन जो वैरायटी होती है उस क्षेत्र के लिए वो लीजिए। आप ऐसा कोई भी वैरायटी को आगे पीछे मत मिलाइए। तो आपके लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि कौन सी वैरायटी रिकमेंडेड है, इसलिए आप अपने क्षेत्र की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से कॉन्टैक्ट में रहें, वहाँ से पता करें कि हमारे क्षेत्र की कौन सी वीट की वैरायटी इस समय के लिए संस्तुत है, रिकमेंडेड है, उसी को बोएँ, तभी वो वैरायटी बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी। तो अगले साल से इस बात का ध्यान रखें ताकि आपका ये नुकसान ना हो। आशा है मेरी बात आपको समझ में आई होगी। और इसी तरह की चर्चा के लिए आप कृषि किसान देखिए, कृषि किसान में मैं हिंदी में चर्चा करता हूं ताकि किसानों तक मेरी बात पूरी सही ढंग से पहुंचे और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि उनको भी इसका लाभ मिले। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।